आखिरकार पटना की ज़मीन पर पहुंच ही गए हैं। मैं बहुत ज़्यादा धन्यवाद देना चाहूँगा उन महारथियों को जिन्होंने हवाई जहाज़ जैसी चीज़ें बनाई। लगभग ढाई से तीन घंटे का सफ़र लगा है और मुंबई से सीधे हम पटना की ज़मीन पर पहुंच गए हैं। रास्ते में इन आंखों ने बहुत कुछ देखा, क्या देखा ये आपको हम ज़रूर बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि नमस्कार, मैं हूं धरम दुबे, आप देख रहे हैं DESI BHARAT, हर घर भारत हर दिल भारत। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि पटना आकर बिहार का विधानसभा चुनाव 2020 की सारी की सारी जानकारी देंगे। मुंबई से लेकर पटना तक आने में कई लोगों से मुलाकात हुई और जब भी चुनाव जैसे मुद्दों पर बातें हुई तो सबसे पहले उन्होंने यही कहा है कि धर्म जी, अगर आपको इंटरव्यू करना ही है तो सबसे पहले उन लोगों का ज़रूर जाकर के करिएगा जिन्हें बिहार की राजनीतिक पार्टियों ने टिकट नहीं दिया है और वे सारे के सारे बागी बने फिरे हैं। आपको हम ज़रूर उन लोगों से बात करने के बाद इंटरव्यू शेयर करते रहेंगे। साथ ही साथ इस बात और इस वादे के साथ इस वीडियो का समापन कर रहे हैं कि न केवल राजनीतिक दलों के नेताओं का इंटरव्यू DESI BHARAT पर आप देखेंगे, बल्कि भोजपुरी के सुपरस्टारों का इंटरव्यू भी इसी चैनल पर देखेंगे, जो लोग भी पटना में इस समय प्रचार प्रसार और अपनी शूटिंग के लिए मौजूद होंगे। इसके अलावा पटना ही शहर में रहने वाले हम कुछ उन लोगों के भी घरों में घुसेंगे, महिलाओं से बात करेंगे, हाउस वाइफ जैसी लोगों से बात करेंगे, जो लोग विधानसभा चुनाव को लेकर जाने क्या-क्या सोच रहे हैं। मैंने, हमने ये जाना था, ये सुना था कि सबसे ज़्यादा चुनाव में अगर मज़ा आता है देखने में और रिपोर्टिंग करने में तो बिहार विधानसभा चुनाव में आता है। और जहां तक मेरी नज़रें गई हैं वहां देखने के बाद वाकई में ये कहा जा सकता है कि बिहार का विधानसभा चुनाव 2020 कवर करने में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। फिलहाल इस वीडियो का समापन और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ, एक नए इंटरव्यू के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। बने रहें DESI BHARAT के साथ।